Hello everyone, I welcome you all to StudyNiti and in this session we are going to be doing a mains level seating arrangement. तो इस सेशन के थ्रू हम लोग यहाँ पे अपनी Mains level की सीरीज को शुरू करने वाले हैं और आज का हमारा सेशन रहने वाला है Mains level Seating Arrangement पे, जैसे कि मैंने आपको बताया है। एंड इस Seating Arrangement में हम लोग करने वाले हैं concentric circle based. Concentric circle based का मतलब क्या है, जिसमें दो सर्कल्स होते हैं और दोनों ही सर्कल्स में लोग, लोगों की हमें Seating Arrangement करनी होती है। जैसे हम लोगों ने एक बार पहले Notebook Series की, अ, चलाई थी Mains level की सीरीज़, उसी तरीके से हम लोग अब फिर से Mains level की सीरीज़ चलाएंगे और मैं Notebook Series के ही आपको यहाँ पे क्वेश्चंस कराऊंगी, because आप में से काफ़ी लोग मुझे बोल रहे थे कि मैम Notebook Series ही हमें करनी है, क्योंकि इंटरफेस पे भी करवाना थोड़ा सा लॉजिकल लगता है। ये सीरीज़ के साथ साथ थोड़ा सा हो जाए, फिर Prelims भी करवा दूंगी ताकि दोनों ही Mains Prelims में आपको दिक्कत ना आए और हर एक टॉपिक हम कवर करने की कोशिश करेंगे। आज हम करने वाले हैं डे 85 का Concentric Circle based question. आप में से ही किसी ने पूछा था, तो जो भी आपके डाउट्स आते हैं मैं उन्हीं डाउट्स को लेती हूँ। एंड इसमें एक चीज़ ध्यान रखना, ये वाला जो टेस्ट है ना, ये सिर्फ इंग्लिश में अवेलेबल है, मैंने बाद में देखा था तो इंग्लिश में अवेलेबल है। किसी ने पूछा था तो मैंने सोचा इंग्लिश हिंदी को छोड़ते हैं, आपका डाउट पहले क्लियर करते हैं। एंड जो भी हिंदी वाले हैं आप फिक्र मत करना, मैं आपको, अ, लाइन टू लाइन पढ़ के हिंदी में कन्वर्ट करके बता दूंगी। बाकी इतना भी दिक्कत नहीं आना चाहिए क्योंकि सिंपल इंग्लिश होती है, इतनी समझ में आ जाती है। ठीक है, इसको शुरू करते हैं। ओल्ड इंटरफेस ही चलेगा क्योंकि इंग्लिश ही है हमारे पास। हमें करना है Mains level. ओके, तो सेक्शनल सबमिट कर देते हैं। 14 मिनट्स रिमेनिंग दिखा रहा है और, अ, 12 मिनट दिए इस पजल के लिए अपने को, बट मुझे तो समझा के करनी पड़ेगी, समझा के करवानी पड़ेगी ना, तो फटाफट से शुरू करते हैं। इस पजल में देखो बोला क्या हुआ है, 14 लोगों के बारे में बात की है कि दो कंसेंट्रिक सर्कल्स में बैठे हैं और P Q R S T U V जो है वो इनर टेबल पे बैठे हैं और A B C D E F G जो है वो आउटर, आउटर सर्कल में बैठे हैं। ये पी क्यू वाला सर्कल है और ये ए बी सी डी वाला सर्कल है, फेसिंग द सेंटर और इनर फेसिंग वाले outside the centre. One chair in both the circular table is vacant. एक ची-, एक चेयर जो है इन दोनों ही, एक इसमें एक इसमें वेकेंट है और वेकेंट चेयर्स आपस में एक दूसरे को फेस नहीं कर रही, मतलब कभी भी ये जैसे ये पेयर हो गया, ये पेयर हो गया, ये कभी भी दो वेकेंट चेयर्स का नहीं हो सकता। बाकी इन्फॉर्मेशन हमें दी गई है। तो यहाँ पे देखो, जब भी हम लोग इनसाइड द सर्कल फेसिंग होते हैं तो हमारा राइट हैंड हमारा राइट साइड चलता है और लेफ्ट हैंड ही लेफ्ट साइड चलता है, उसी तरीके से ही बिठाना है। और जब भी आउटसाइड द सेंटर होता है मतलब हम उल्टा हो जाएंगे, तो हमारा राइट साइड हमारा लेफ्ट बन जाएगा और लेफ्ट साइड हमारा राइट बन जाएगा। ये आप सबको पता है। तो फटाफट से स-, इसकी जो इन्फॉर्मेशन है वो नीचे दी गई है हमें। उससे पहले हम एक काम कर लेते हैं और वो काम है कि हम लोग सर्कल्स बना लेते हैं यहाँ पे। ठीक है, आ, इसको इधर ही कर देती हूँ, अब दिख जाएगी हमें, ठीक है। आ, ओके, देख लेते हैं, अरेंजमेंट हमें बनानी है। तो यहाँ पे हमारे पास दो सर्कल्स रहेंगे। मैं हमेशा दो पॉसिबिलिटीज़ लेके चलती हूँ, तो दो ही लेकर चलूँगी अब भी। ये मेरे पास दो सर्कल्स रहेंगे, आ, यहाँ पे भी बना सकते हैं, क्लियर। और मेरे पास इसके अंदर कितने लोग बैठे हुए हैं? आठ आठ बैठे हैं ना, फोर्टीन, सेवन सेवन बैठे हैं, आठ और सोलह आने चाहिए ना। अच्छा सात ही हैं, एक एक वैकेंट है ना, ओके। आई विश ग्यारह मिनट में पजल हमारी बन जाए, नहीं तो फिर से रिज्यूम टेस्ट करके हमें करना पड़ेगा, क्योंकि मुझे आपको समझा के करवाना पड़ता है, इसलिए टाइम ज़्यादा लग जाता है, ठीक है। आई होप इतना क्लियर होगा। पेन का कलर चेंज कर लेते हैं, लेट्स टेक ग्रीन। ओके, पहली लाइन क्या बोली है? The person facing C is sitting third to the left of Q. जो सी को फेस कर रहा है वो क्यू के थर्ड टू द लेफ्ट में है, और मेरे को पता है कि पी क्यू वाला सर्कल बाहर वाला सर्कल है, बोला हुआ था ना यहाँ पे पी क्यू वाला बाहर वाला, sorry P Q we are sitting inner, अच्छा इनर, पी क्यू वाला अंदर वाला है और ए बी सी डी वाला बाहर वाला है। और जो पर्सन सी को फेस कर रहा है वो क्यू के थर्ड टू द लेफ्ट में है, मतलब सी बाहर कहीं पे आना चाहिए हमारा, तो हम लोग सी से ही शुरू करेंगे। सी लगा देते हैं। सी को जो फेस कर रहा है वो क्यू के थर्ड टू द लेफ्ट में है, मतलब ये वाला पर्सन क्यू के थर्ड टू द लेफ्ट में है। ध्यान दो, अब थर्ड टू द लेफ्ट बनाना है तो जब भी आउटर सर्कल में बैठे हैं, देखो हम लोग इनर सर्कल में बैठे हैं तो लेफ्ट हमारा ऐसे चलता है, आउटर सर्कल में लेफ्ट हमारा कैसे चलेगा? अगर मान लो ये पर्सन है तो इसका लेफ्ट ये हो जाएगा और राइट ये हो जाएगा। तो ये जो पर्सन है, the person facing C is sitting third to the left of Q, Q के थर्ड टू द लेफ्ट में है। सॉरी फॉर द साउंड। तो यहां से क्यू का थर्ड टू द लेफ्ट बनाएंगे, one two and three. Q, Q का थर्ड टू द लेफ्ट बन गया और ये भी क्यू का थर्ड टू द लेफ्ट हमारे पास बन जाएगा। आगे देखो, one person is sitting between C and E and none of them is sitting adjacent to the vacant chair. C और ई के बीच में एक पर्सन है, एक बार यहां बना देते हैं, एक बार यहां बना देते हैं, और इनके आसपास कोई भी वेकेंट चेयर नहीं है।
इनके आसपास कोई भी वेकेंट चेयर हमारे पास नहीं है, मतलब इनके आसपास वेकेंट चेयर कभी भी नहीं हो सकती है। The person sits immediate right of E sits facing R. R के जो इमीडिएट राइट में है, ये किसको फेस कर रहा है? आर को। ओ सॉरी, ई के जो इमीडिएट राइट में है वो आर को फेस कर रहा है। सॉरी फॉर द इनकन्वीनियंस, हमें ऐसे ही करना पड़ेगा। आर को फेस कर रहा है, ई के इमीडिएट राइट वाला आर को फेस कर रहा है, ठीक है। आर के बारे में बोला है who sits third to the right of P. P के थर्ड टू द राइट में कौन बैठता है? आर बैठता है। राइट मतलब इधर से जाएगा, उल्टा जाना पड़ेगा ना, तो वन टू थ्री ये पी बन जाएगा, थर्ड टू द राइट बन गया। थर्ड टू द राइट बनाना है तो हमें कैसे बनाना पड़ेगा? इधर से बनाना पड़ेगा, वन टू थ्री, पी यहाँ बनाएँगे, one two three, third to the right हमारा बन गया। ऐसे है ना, P third to the right बन गया ना यहाँ पे, ठीक है। आगे देखते हैं, P sits facing the vacant chair, P के सामने वेकेंट चेयर है, पी के सामने वेकेंट चेयर है, ठीक है। A sits third to the left of F, A जो है एफ के थर्ड टू द लेफ्ट में बैठता है, तो यहाँ पे अरेंजमेंट नहीं कर सकते। एफ के थर्ड टू द लेफ्ट में कौन है? ए बैठता है। F neither sits adjacent to C nor adjacent to E. F जो है सी और ई के पास नहीं बैठेगा, इन दो चेयर्स पे, इन दो चेयर्स पे नहीं बैठ सकता। एफ के लिए जगह कौन कौन सी है? ये तीन है, ठीक है, इधर नहीं बैठ सकता ना, सी और ई के पास नहीं है तो यहाँ तक तो ब्लॉक है पूरा, नहीं बैठ सकता। बच-, बची कौन कौन सी जगह उसके लिए? इधर नहीं बैठ, अच्छा इधर भी नहीं बैठ सकता ना, तो सिर्फ ये वाली और ये वाली बची। यहाँ पे कौन सी बची? ये वाली और ये वाली बची। उसने बोला था एफ के थर्ड टू द लेफ्ट में ए है। अगर मैं एफ यहाँ बनाऊं तो वन टू थ्री ए मैं यहाँ नहीं बना सकती, एफ मैं यहाँ बनाऊं तो वन टू थ्री ए मैं यहाँ डेफिनेटली बना सकती हूँ। अगला देखो, एफ मैं यहाँ बनाऊं तो वन टू थ्री ए मैं यहाँ बना सकती हूँ, और एफ मैं यहाँ बनाऊं तो वन टू थ्री ए मैं यहाँ नहीं बना सकती, तो एफ यहाँ आ जाएगा, ए यहाँ पे आ जाएगा। Uh, C doesn't sit facing to the vacant chair, C के सामने वेकेंट चेयर नहीं है, तो सी के सामने वेकेंट चेयर नहीं है, ये हमने कर लिया। Okay, A neither sits facing the vacant chair nor sits facing U. A ना तो वेकेंट चेयर के सामने बैठा है और ना ही यू को फेस कर रहा है, तो ए के सामने वेकेंट चेयर नहीं आएगी, ए के सामने वेकेंट चेयर नहीं आएगी, या फिर यू भी नहीं आएगा। दोनों ही सिचुएशन में है ना हमारे पास, ए के सामने ना तो वेकेंट चेयर आएगी और ना ही कौन आएगा, यू आएगा।
ठीक है। One person is sitting between U and S who sits facing D. एक पर्सन बैठता है यू और एस में जो कि एस डी को फेस करता है, तो यू और एस में एक पर्सन है और एस किसको फेस कर रहा है, डी को फेस कर रहा है। V sits immediate left of T and three persons and the person three places away from T sits facing B. V जो है टी के इमीडिएट किस में बैठता है, लेफ्ट में बैठता है। देखो टी के इमीडिएट लेफ्ट में वी है, ओके, और जो पर्सन तीन, अ, प्लेसेस अवे है टी से वो बी को फेस कर रहा है। तीन प्लेसेस अवे का मतलब क्या है, टी से थर्ड पोजीशन पर, the person three places away from T, T से थर्ड, अ, तीन पोजीशंस आगे या तीन पोजीशंस पीछे पर। वन पर्सन है तो वन पर्सन लिख लेते हैं क्योंकि बीच में वेकेंट चेयर भी आ सकती है। वेकेंट चेयर पर्सन्स में काउंट नहीं होती, लास्ट वाली लाइन बाद में करेंगे, थोड़ी सी कंफ्यूजिंग लग रही है। I hope इतना आपको समझ में आ रहा होगा, ठीक है, क्लियर है इतना। चलते हैं आगे। तो यहाँ से हम शुरू कर सकते हैं कि वी के, टी के इमीडिएट लेफ्ट में वी है, तो हमें दो स्पेसेस खाली डेफिनेटली चाहिए। दो स्पेसेस खाली यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे आ रही हैं, और अगर यहाँ पे देखूँ तो दो प्लेसेस सिर्फ यहाँ पे खाली आ रही हैं, है ना, इधर आ रही है ना खाली। तो इसका क्या करते हैं अब, वी, अ, टी के इमीडिएट लेफ्ट में वी है, तो टी के इमीडिएट लेफ्ट में, टी के इमीडिएट लेफ्ट में वी है, ठीक है, वी आ गया। और one person is sitting between U and S, U और एस के बीच में एक पर्सन है, तो मतलब एक वैकेंट चेयर होनी चाहिए, तो मैं यू और एस को यहाँ पे बना सकती हूँ। यू और एस को उसने बोला था ए वैकेंट चेयर या फिर यू को फेस नहीं कर रहा, यू यहाँ पे नहीं आ सकता, इसलिए मैंने एस को यहाँ लिखा और यू को यहाँ लिखा। ये अरेंजमेंट मुझे बनती हुई दिख रही है। I hope इस अरेंजमेंट में आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। अब आगे देखो, यहाँ पे वेकेंट थी, वी और टी यहाँ आ सकते हैं और कहीं नहीं आ सकते, तो वी हमारा टी के लेफ्ट में है, टी के लेफ्ट में वी आ जाएगा। यू और एस के लिए जगह ढूंढनी पड़ेगी। यू और एस उसने बोला था कि एक पर्सन बैठता है, यू और एस के लिए जगह बचती है ये, इधर से देखे तो भी दो पर्सन है, इधर से देखे तो भी तीन पर्सन है, मतलब यहाँ पे यू और एस हमारा फिट नहीं हो सकता है, तो ये तो आप छोड़ ही दो, इसी में कंटिन्यू करते हैं हम लोग। एस के सामने कौन है, डी बैठा है। अच्छा, एस के सामने डी भी बैठा है, तो एस के सामने अगर हमें डी बिठाना है ओके, यहाँ वेकेंट नहीं है ना, मैंने वेकेंट का साइन क्यों लगा दिया यहाँ पे? जस्ट वेट अ सेकेंड, यहाँ वेकेंट थोड़ी ना थी, मैंने वेकेंट का साइन यहाँ ऐसे ही लगा दिया। वी और टी की अरेंजमेंट हम लोग कहीं और कर सकते हैं। एंड, uh, हमारे पास पी था, आर था, क्यू था, पहले से ये वाली अरेंजमेंट थी ना हमारे पास, इसमें भी इसको इरेज कर देते हैं। वी और टी नहीं था मेरे पास, पी के सामने वेकेंट थी, हमें इतना ही पता था बस, right. Just wait a second, ठीक है, अब कंटिन्यू करते हैं। तो यहाँ पे कहाँ से शुरू करना था हमने? वी के एकदम लेफ्ट में टी है और यू और एस के बीच में एक पर्सन है। वी के एकदम लेफ्ट में टी है, तो ये बनाना है ना, तो यहाँ भी तो हम लोग वी और टी को बना सकते हैं। वी के एकदम, अ, टी के एकदम लेफ्ट में वी है, तो टी के एकदम लेफ्ट में वी यहाँ पे बन सकता है, वो वेकेंट नहीं था। अ, यहाँ देखें तो इधर भी, इधर भी और इधर भी बन सकता है, इसको एक मिनट होल्ड पे रखते हैं। उसके बाद बोलता है यू और एस के बीच में एक पर्सन है और एस डी को फेस कर रहा है। यू और एस के बीच में एक पर्सन है, मेरे पास यू और एस के बीच में यहाँ जगह बच सकती है, यू और एस के बीच में यहाँ जगह बच सकती है। उसने बोला है एक पर्सन है, एक पर्सन अगर मुझे बनाना है, यू और एस अगर मैं यहाँ बनाऊं तो कहीं पे भी एस डी को फेस नहीं कर पाएगा, मतलब मुझे एक पोजीशन खाली चाहिए। यू को यहाँ बना के मैं एस को यहाँ बना सकती हूँ, इस पोजीशन को मैं वेकेंट डाल सकती हूँ। उसने बोला एक पर्सन बैठेगा तो एक पर्सन मैंने बिठाया, एक चेयर वेकेंट, वेकेंट रखी और यू और एस को मैंने कर दिया। ये टाइमर ऑफ हो गया, इसको मैं दोबारा कर दूंगी, चिंता मत करना, ठीक है। यहां तक मैंने कर दिया, ओके। एस किसको फेस कर रहा है? डी को। एस ने किसको फेस कर लिया? डी को फेस कर लिया। I hope आपको यहां तक क्लियर होगा, ओके। अब यहां से देखो, यू और एस के बीच में एक पर्सन है और एस फेस कर रहा है डी को। वी और टी भी हमें बिठाने हैं। अगर मैं वी और टी के बारे में क्या था, टी के एकदम लेफ्ट में वी है, टी के एकदम लेफ्ट में मैं वी बिठा देती हूँ, ठीक है। और यू और एस ना, एस किसको फेस कर रहा है? डी को। यू और एस कहीं पे भी हम लोग नहीं बिठा सकते, डी को नहीं फेस कर रहा, इसको हटा दो। टी को यहाँ बिठाओ, वी को यहाँ बिठाओ। अब यू और एस देख लो, यू और एस हम यहाँ बिठा सकते हैं, नहीं बिठा सकते क्योंकि दोनों ही सामने आ रहे हैं, इसको भी छोड़ दो। यहाँ टी रख दो, यहाँ वी रख दो। अब देखो यू और एस के बीच में एक पर्सन आना चाहिए, कहीं पे भी नहीं बन रहा, तो ये अरेंजमेंट आप छोड़ दो, ये अरेंजमेंट हमारी नहीं बन रही है। S is facing D, S is facing D हमने करवा दिया। ए के सामने ना तो यू है ना वेकेंट चेयर है, ये भी हो गया। सी के सामने वेकेंट चेयर नहीं है, ये भी हो गया और ये भी हो गया। अब P Q R S T U V, और वेकेंट आ गया। ए बी नहीं आया हमारे पास, बी के बारे में इंफॉर्मेशन थी, सी डी ई एफ और वेकेंट ऑलरेडी है। हमारे पास कौन कौन सा बचा, A B C D E F G, B और जी बचा है, उसके बारे में इंफॉर्मेशन हमारे पास थी यहाँ पे, तो इसको दोबारा से टेक टेस्ट कर लेते हैं, ठीक है। ओके लेट्स सी, तीन मिनट बचे हैं, कोई बात नहीं। इंफॉर्मेशन थी कि V sits immediate left of T and the person, uh, three places away from T sits facing B. T से जो तीन प्लेसेस अवे है, तो यहाँ से देखें तो वन टू थ्री, बी यहाँ नहीं आ सकता सामने, टी से वन टू थ्री, बी यहाँ पे आ सकता है डेफिनेटली, क्लियर है। लास्ट लाइन हमारे पास यही थी, तो यहाँ तक बी हो गया और जी हमारा कहाँ पे आ जाएगा, इधर आ जाएगा। हमारी अरेंजमेंट ये वाली बिल्कुल ही सही बनी है, आप एक बार देख लो, बाकी के क्वेश्चंस आपको मैं वहां पे दिखा दूंगी। क्लियर? ओके, तो ये जो इन्फॉर्मेशन है इसको हम इरेज कर देते हैं ताकि कोई भी कंफ्यूजन ना क्रिएट हो। दोनों केसेस यहाँ पे आ गए हैं। I hope ये क्लियर होगा, मैं आपको बाद में फिर से दिखा दूंगी। पहले हम इसको देख लें, दो मिनट बचे हैं, क्वेश्चंस आप, अ, इसके देख लो। What is the position of U with respect to T? Uh, U कौन सी पोजीशन पे अगर हम टी से देखें तो, अगर सारे के सारे पर्सन आउटर सर्कल टेबल में हमें रीअरेंजमेंट करने हो within the same position in alphabetical order in the clockwise direction from A, A से क्लॉकवाइज, हमारी क्लॉक कैसे चलती है, क्लॉक ऐसे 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 चलती है ना, तो मान लो ए यहाँ बैठा है तो ए के साथ B C D E F G आपको ऐसे बिठाने हैं और बताना है कि किसकी पोजीशन ए के अलावा अनचेंज्ड है, ठीक है। इसको मैं आपको थोड़ा सा बता दूं, आ, ये वाली थी ना हमारे पास आउटर सर्कल में, तो ये हमारे पास ए है और हमारी घड़ी कैसे चलती है, टिक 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 टिक, ये क्लॉकवाइज होता है, मतलब ए, फिर इधर कौन आ जाएगा, जैसे ये ए है तो ये बी, ये सी, ये डी, ये ई, ये एफ, ये जी, ऐसे आएगा। तो सिर्फ और सिर्फ एफ की पोजीशन अनचेंज्ड है, मतलब यहाँ पे वन आ जाएगा। क्लियर है आपको, इस तरीके से इसको करना था। नेक्स्ट देख लो, who among the following persons are sitting third to the right of the vacant chair in both the tables. Vacant chair के थर्ड टू द राइट में आपको बताना कौन कौन से पर्सन है, कौन सी स्टेटमेंट यहाँ पे ट्रू है ये बतानी है। क्वेश्चन देख लो बिकॉज इतना टाइम नहीं है कि मैं आपको करवा सकूं।
How many persons are sitting between V and S when counted from the right of S? S से राइट में काउंट करेंगे तो वी और एस के बीच में कितने पर्सन्स हैं? वेकेंट चेयर को पर्सन मत गिन लेना, पर्सन्स ही हमें गिनने हैं। स्क्रीनशॉट लेते जाओ साथ साथ में ना। तो ये हमारा क्वेश्चन था लास्ट, ठीक है। यहाँ तक हम लोगों ने कर लिया अपनी अरेंजमेंट एंड इसको लीव कर देते हैं। मैं आपको लास्ट में एक बार फिर से अरेंजमेंट दिखा देती हूँ। ये हमारी पूरी अरेंजमेंट थी, जिसको भी समझ नहीं आई है एक बार इस सेशन को दोबारा से देख लेना, फिर समझ में आ जाएगी। एंड आई होप, uh, आपसे भी ये, uh, जो सीटिंग अरेंजमेंट है अच्छे से बन गई हो। तो आज के सेशन के लिए इतना ही था। नेक्स्ट सेशन में हम लोग करेंगे एक बहुत ही अच्छी डेटा इंटरप्रिटेशन अर्थमेटिक बेस्ड, तो उस सेशन को भी मिस मत करना। ऑल्सो ये क्वेश्चन मैंने आपको Notebook Series से कराया था। This is the Notebook Series जिसमें आपको सारा का सारा जो, अ, कंटेंट है डेली बेसिस पे मिलता है एज अ स्केड्यूल की फॉर्म में, और आपको प्री और मेन सारे क्वेश्चंस यहाँ पे कराए जाते हैं। तो एक बार वेबसाइट पे जाके इसको ज़रूर चेक कर लेना। इंटरफेस आपने देख ही लिया है, आप मोबाइल और, अ, कंप्यूटर दोनों पे अवेलेबल है। तो बाकी ये Notebook Series थी, अगर आपको अच्छी लगे तो आप परचेज कर सकते हो। एंड जो भी आपके डाउट्स रहते हैं Notebook Series के, जो भी डेली बेसिस पे आप लोग करते हो, वो डाउट्स मुझे कमेंट्स में बता दिया करो। मैं उन्हीं डाउट्स को लेकर ही आपके सेशंस बनाया करूँगी, ताकि, अ, ये एक डाउट डिस्ट्रॉयर सेशन की सीरीज़ के रूप में कन्वर्ट हो जाए। ठीक है, so this was all for today. हम मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Till then stay tuned, good luck, stay happy and bye bye.